पुलिस जब आपको पकड़ने उस वक्त आई उस उस, उस वक्त क्या क्या हुआ था उसके बारे में बताइए।
पुलिस आई तो हमको पकड़ लिया। पकड़ लेने के बाद में कह रहा था कि बैठिए गाड़ी पर। उसके बाद में हमको बैठा लिया। आ बैठा करके धक्का दे दिया, हमारी औरत को मार दिया चटकन से।
आपके पत्नी को मारा कौन?
उदय पासवान।
उदय पासवान मारे आपके यहाँ के सामने मारे और आप अच्छा आपके पत्नी की मौत कैसे हो गई?
हाँ हमको हमारे यहाँ के सामने पैसे पत्नी का मौत उसको मारने से न हुआ है।
कौन मारा था जो मोहर गई?
उदय पासवान
तो फिर आप वहाँ पे गलत बयान क्यों दे दिया चाचा?
गलत बयान दिए दबाव से। उसके बाद में सवेरे बड़ा बाबू हमको पोट पाट कर पुलकार कर कहा कि आप इस इस तरह कहिए तब आपको हम छोड़ेंगे, नहीं तो पचास लीटर दारू में भेजेंगे जेल।
यानी कि आपको डराया जा रहा था कि आप ऐसा ऐसा बोल दीजिए गलत बोल दीजिए और नहीं तो आपको पचास लीटर दारू में जेल भेज दिया जाएगा।
हाँ हाँ आना ही तो balthar वाला कांड होगा पर चलाए।
मान लीजिए कि आप थाना में जो बयान दिए पुलिस से डर के बयान दिए।
पुलिस सब पूरे डर कर बयान दिए कि कहीं हो सकता है कि हमारे साथ कहीं वही कांड होगा जो balthar में हुआ है।
अच्छा तो ऐसा नहीं ना कि अब मान लीजिए कि हम लोग मीडिया कर्मी लोग आपसे सवाल पूछ रहे हैं तो मेरे जाने के बाद अगर प्रशासन फिर दोबारा पूछ दिया तो आप बोले कि मीडिया के डर से मैं ऐसा बयान दे दिए।
ना, ऐसा नहीं हो सकता है।
जो सच्चाई है वही बता रहे हैं।
मीडिया के डर से थोड़ी हम बयान देंगे,
जो सच्चाई है वो बता रहे हैं आप।
जो सच्चाई होगा वही हम लोग बताएंगे।
अच्छा अच्छा चाची उस दिन जब हम लोग यहाँ पे आए थे जिस दिन आपके दियादिन की मौत हुई थी तो आप लोगों ने बताया था कि प्रशासन आपके सामने उनको थप्पड़ से गाल में मार दिया था।
जी गाड़ी तो ऊपर रहनी तो आके जगन रहलन आ विद्या रहलन ऊँची डीह के साइड से इशारा मार के निया यहाँ के पकड़वा देनी। पकड़वला के बाद में निया उ पकड़ लेहलक लोग तो उ यहाँ के पत्नी गईनी पकड़े पकड़े जब गईनी तो थप्पड़ से मरनी लोग कन बोझ पर माने गाल में तो नाक से मुंह से खून दे देनी।
मैंने राउर दियादिन के मार दिल।
जी हमरा दियादिन के मार देनी लोग मार देनी लोग तो सहिहार के फिर उठनी आ उठ के गईनी धरे मरलक लोग लात से पीछे माहे गिर गईली।
अच्छा। हाल में हम लोगों ने एक खबर दिखाया था जिस खबर में ये बातें सामने आई थी कि एक महिला की पुलिस की पिटाई के वजह से मौत हो गई थी और हमारे सामने जो व्यक्ति बैठे हुए उसी महिला के पति हैं और इनको ही गिरफ्तार करने के लिए पुलिस उस रात को आई थी। ये घटना पूर्वी चंपारण जिले के पलनवा थाना के खरकटवा गांव की है और वो व्यक्ति हमारे सामने बैठे हुए हैं जिनको गिरफ्तार करने के लिए प्रशासन आई थी और परिवार के लोगों का ये आरोप था कि जिस वक्त इनको गिरफ्तार किया जा रहा था उस वक्त इनकी पत्नी कारण जानने और इनके बीच बचाव के लिए बीच में आए थे और दरोगा जी के द्वारा मार करके उनको मौत के घाट उतार दिया गया। घटना में क्या सच्चाई है उस संबंध में इनसे बात करेंगे, चूंकि इनसे ज्यादा उस घटना के बारे में कोई भी अच्छी तरीके से नहीं जानते हैं। क्या नाम है आपका?
रामानंद पंडित
अच्छा रामानंद जी, ये बताइए कि उस रात पुलिस आपको ही पकड़ने के लिए आई थी?
जी।
अच्छा, पुलिस जब आपको पकड़ने उस वक्त आई उस उस, उस वक्त क्या क्या हुआ था उसके बारे में बताइए।
पुलिस आई तो हमको पकड़ लिया। पकड़ लेने के बाद में कह रहा था कि बैठिए गाड़ी पर। तो हम हम कहे थे ठीक है हम बैठते हैं, गाड़ी कौन केस है।
हम्म
तो पुलिस पूछा कि पुलिस कहा कि आपका एथी का केस है, हई आई टी आ? ना हरजन रेट का केस है आपका बेल हो गया हम कहनी ना सर बेल तो नहीं हुआ है। आ तो बैठिए हम चलते हैं थाना पर ले चलते हैं। उसके बाद में हमको बैठा लिया। आ बैठा करके आ धक्का दे दिया हमारी औरत को मार दिया चटकन से। उदय पासवान।
आपकी औरत को चटकन से उदय पासवान मार दिए। अच्छा उदय पास उदय पासवान कौन है?
हाँ हमार कर आधा दिए। उदय पासवान छोटा प्रभारी है।
अच्छा उसके बाद?
और उसके बाद में ले गया हमको आ उसके बाद में वो गिर गई आ हमको लेकर चला गया।
मैंने आपके पत्नी को जब उदय पासवान जी थप्पड़ मारे तो आपकी पत्नी गिर गई।
गिर गई।
हाँ उसके बाद क्या हुआ आपके पत्नी को?
उसके बाद हम उन लोग को लेकर चला गया।
हम्म।
वहाँ गया तो कहा कि आपको पचास लीटर दारू में अरेस्ट करेंगे कल सवेरे। पचास लीटर दारू में अरेस्ट करेंगे उसके बाद मैंने यहाँ हमको दूसरा कुछ नहीं कहा एक दो थप्पड़ मारा।
आपको भी मारा थाना में।
हाँ तो वहाँ पर ले जा कर के बंद कर दिया हाजत में। हाजत में बंद करने के बाद में सवेरे थाना प्रभारी हमको था नहीं था कि हमारी पत्नी मर गई है।
अच्छा एक बात बताइए, आपको जब पुलिस गिरफ़्तार की उस वक्त आपके पत्नी को थप्पड़ मार दिए पासवान जी, आपकी पत्नी गिर गई, उसके बाद आपके पत्नी के साथ क्या हुआ आपको पता था कि नहीं पता था?
जी गिर गई। ना जी नहीं वो पता नहीं था लेकिन मार दिया तो गिर गई नू। तो उसके बाद में हमारे पास कोई खबर नहीं मिला जे वो मर गई है। उसके बाद में सवेरे बड़ा बाबू हमको पोट पाट कर पुलकार कर कहा कि आप इस इस तरह कहिए तब आपको हम छोड़ेंगे नहीं तो पचास लीटर दारू में भेजेंगे जेल।
अच्छा अभी आप चाचा हमको जो बता रहे हैं रामानंद जी कि आपके पत्नी को प्रशासन आपके सामने थप्पड़ मारी थी और आपकी पत्नी गिर गई थी, लेकिन आपने थाना में एक बयान दिया है कि हमारे पत्नी को प्रशासन ने न मारा ना पीटा ना कुछ भी किया, उनकी मौत ऐसे ही हो गई थी।
जी। जी। गिर गई थी। जी। हाँ।
इस बात में कहाँ तक सच्चाई है?
इस बात में सच्चाई यही है कि हमको पुलकार करके कहा कि आपको यहीं छोड़ देते हैं। कहिए कि हमारे पत्नी का हार्ट अटैक कर गया है तब हम इसको यहाँ छोड़ेंगे नहीं तो पचास लीटर दारू में भेजेंगे केस।
यानी कि आपको डराया जा रहा था कि आप ऐसा ऐसा बोल दीजिए, गलत बोल दीजिए, और नहीं तो आपको पचास लीटर दारू में जेल भेज दिया जाएगा,
हाँ। हाँ आना ही तो balthar वाला कांड होगा।
नहीं तो balthar वाला कांड होगा, ऐसा बोल रहे थे।
हाँ ऐसा बोल रहे थे।
अच्छा अच्छा, जिस वक्त आप थाना में बयान दे रहे थे उस वक्त किस मीडिया के लोग आपसे बयान दर्ज कर रहे थे?
जी। कोई मीडिया के लोग नहीं था वहाँ पर बस पाठक जी या हम दो ही आदमी थे।
अच्छा, तो वीडियो में जो आप बोलते दिख रहे हैं कि अ, हमारी पत्नी की मौत ऐसे ही हो गई पुलिस के पीटने से नहीं, तो ये वीडियो कौन रिकॉर्ड कर रहे थे?
ये वीडियो रिकॉर्ड दरोगा जी कर रहे थे।
दरोगा जी कर रहे थे। क्या नाम है दरोगा जी का?
जी वो पाठक नाम है।
अच्छा, तो उस वीडियो में जो आवाज़ आपको हम लोग को सुनाई दे रहा है वो दरोगा जी का आवाज़ है।
और दरोगे जी का आवाज़ है दूसरा किसी को नहीं है वहाँ पर दूसरा किसी ये नहीं था अलग में खड़ा था।
आप जहाँ पे बोल रहे थे वहाँ पे कोई नहीं था, वहाँ पे कौन कौन थे आप लोग?
नहीं था। वहाँ हम पाठक जी थे दो ही आदमी थे।
बस दो ही आदमी थे। और बाकी समझ सकते हैं कि किस कदर इनको डरा धमका करके और किस बात की धमकी दी गई, इस बात की तो पुष्टि मैं भी नहीं कर सकता हूं। और दरोगा जी का साउंड है, अगर उनकी आवाज़ उस वीडियो में है और अगर वे स्वयं पूछताछ करके इनको डरा धमका के वीडियो बनाए हैं, तो मैं डीएसपी और एसपी साहब से कहना चाहता हूं कि वहां से ऐसे भ्रष्ट पुलिस अधिकारी को सबसे पहले बर्खास्त करिए और बर्खास्त करने के बाद जेल भेजिए और उसके ऊपर उचित दंड भी लगाइए, ताकि ऐसी हरकत करने से बाँच जाए आपके पुलिसकर्मी। बाकी आप समझ सकते हैं कि समय कि जिस समय इनके बयान दर्ज किया जाता वहाँ पे मीडिया के कोई लोग नहीं थे, फिर भी उस वीडियो को वहाँ के दरोगा पाठक जी के द्वारा वायरल किया गया और मीडिया में प्रसारित कर दिया गया और बाकी इनके पूरे केस को उल्टा करवा दिया गया। जहाँ पे पुलिस के मारने से मौत होने की बात आई थी वहाँ पे अब ये बातें सामने आ गई। इनको डरा धमका करके बयान ले लिया गया कि हमारी पत्नी की मौत ऐसे ही हो गई, पुलिस के मारने से नहीं हुई, लेकिन पुलिस आपके सामने आपके पत्नी को मार रही थी।
हाँ, पुलिस हमारे सामने मार रही थी।
आपकी इस बात में सच्चाई है, झूठ नहीं ना बोल रहे हैं?
हाँ, सच्चाई है। नहीं, झूठ का है बोलेंगे, हमारे सामने है
आपके सामने पिटाई हो रहा था। अच्छा, उस वक्त और कोई भी लोग था कि केवल आप ही थे वहाँ पे?
ना, और लोग थे लेकिन अलग थे, अलग थे।
अलग थे, और बाकी ये कितना सही और कितना झूठ बता रहा है इस बात की तो पुष्टि मैं भी नहीं करता हूँ, जांच का विषय है। लेकिन अगर पुलिस वालों की गलती है तो महाशय पहले ऐसे भ्रष्ट पुलिस अधिकारियों को आप सस्पेंड कीजिए ताकि इस समाज के लोग सुरक्षित रहे। उसके बाद उसके बाद आपने गलत बयान दे दिया।
तो उसके बाद में हम डरा करके गलत बयान दिए, डर के मारे गलत बयान दिए कि ये, ये लोग हाँ हो सकता है कि वही कांड करेंगे। आ हमको पता ये नहीं था कि हमारे पत्नी मर गई है, आ नहीं लोग कह रहा था वहाँ पर, ये लोग सीधा कह रहा था कि चलिए हम आपको यही लालच दे रहे हैं, यही कह रहे हैं कि चलिए हम वहाँ चल कर आपको फिर बेल करा कर ले आकर पहुँचा देंगे आपको घर।
अच्छा, पुलिस आपको यहाँ से हरिजन एक्ट के केस में पकड़ के ले गई और थाना में जाने के बाद में केस उल्टा हो गया और शराब वाली बात आ गई।
जी, उल्टा हो गया। हाँ, शराब वाली बात है, हो गई।
अच्छा, एक बात सच सच बताइएगा, आप जब यहाँ से पकड़े गए थे उस वक्त आपके पास शराब था कि नहीं था?
कुछ नहीं था, सिर्फ रोड पर हम खड़े थे, शराब उराब कुछ नहीं था। खा कर खाना खा कर वहाँ अचौ रहे थे, अचौ के ऑटो तोपने गया तो पुलिस हमको पकड़ लिया। उस बार कुछ नहीं था हमारे पास।
और वहाँ जाकर जबरन शराब वाली कांड में आपको जेल भेजा जा रहा था।
जब जबरन शराब वाली कांड में भेज रहा था। और वहाँ पर आदमी है, पकड़वाने वाला भी आदमी है, हम देखे हैं। जब गाड़ी में बैठ गए तो टाटी के जरिए सटक रहा था वो।
अच्छा, आप आपके पकड़ने के लिए जब यहाँ पे प्रशासन आई थी उनके साथ कोई महिला टीम था कि नहीं था?
महिला टीम नहीं था, कोई महिला टीम नहीं था, बस
नहीं था। और आपके और आपके पत्नी को मारा कौन?
उदय पासवान।
उदय पासवान मारे आपके यहाँ के सामने मारे।
हाँ, हमको हमारे यहाँ के सामने थप्पड़ चलाए।
और अभी मान लीजिए कि आप थाना में जो बयान दिए पुलिस से डर के बयान दिए।
पुलिस सब पूरे डर कर बयान दिए कि कहीं हो सकता है कि हमारे साथ कहीं वही कांड होगा जो balthar में हुआ है।
अच्छा, तो ऐसा नहीं ना कि अब मान लीजिए कि हम लोग मीडिया कर्मी लोग आपसे सवाल पूछ रहे हैं तो मेरे जाने के बाद अगर प्रशासन फिर दोबारा पूछ दिया तो आप बोले कि मीडिया के डर से मैं ऐसा बयान दे दिए।
ना, ऐसा नहीं हो सकता है, मीडिया के डर से थोड़ी हम बयान देंगे,
जो सच्चाई है वही बता रहे हैं, जो सच्चाई है वो बता रहे हैं आप।
जो सच्चाई होगा वही हम लोग बताएंगे।
आपके परिवार के लोग एफ आई आर दिए हैं डीएसपी साहब को, किस चीज़ का दिए हैं?
या डीएसपी साहब को एफआईआर दिए है, डीएसपी साहब अब क्या सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं, लेकिन एफआईआर दिए हैं लोग।
और आपके एक गलत बयान ने तो इस पूरे मामला को ही बिगाड़ दिया है। एक और चाची हैं और उस दिन भी घटना के समय हम लोगों ने इनसे बात किया था और फिर एक बार बात करते हैं। अच्छा चाची, उस दिन जब हम लोग यहाँ पे आए थे, जिस दिन आपके दियादिन की मौत हुई थी, तो आप लोगों ने बताया था कि प्रशासन आपके सामने उनको थप्पड़ से गाल में मार दिया था।
जी उ प्रशासन जौन की आयल नु तो यहाँ दुनू आदमी रहनी लोग दुआर पर। यहाँ के टेम्पू तोपत रहनी वहाँ के बैठल रहनी कुर्सी पर। त जौन जे गाड़ी लेके अइलक लोग प्रशासन लोग दस कदम पीछे से बत्ती मुझा के आके यहाँ गाड़ी लगा देहलक लोग। आ लगा के आके यहाँ के गाड़ी तोपत रहनी त गाड़ी तोपत रहनी त आके जगन रहलन आ विद्या रहलन ऊँची डीह के। साइड से इशारा मार के निया यहाँ के पकड़वा देनी। पकड़वला के बाद में निया उ पकड़ लेहलक लोग तो उ यहाँ के पत्नी गईनी पकड़े। पकड़े जब गईनी तो थप्पड़ से मरनी लोग अइकन बोझ पर माने गाल में तो नाक से मुँह से खून दे देनी।
मैंने राउर दियादिन के मार देल।
जी हमरा दियादिन के मार देनी लोग।
अच्छा।
मार देनी लोग तो सहिहार के फेर उठनी आ उठ के गईनी धरे मरलक लोग लात से पीछे माहे गिर गईली। आ गिरला के बाद में वहाँ के लेके चल गईनी लोग आ वहाँ के गिरल बानी। यहाँ से आदमी कोई बच्चा जाके कहलक तो हमनी एनी से तो सोहर बिटोर के उठा के ले गईनी से तो कोई आइल तब दावा दारू भइल ले गईनी से डंकन आ डंकन ले गई रास्ते में मर गईनी। इहवे मर गई रहनी।
यानी घटना के सच्चाई है कि प्रशासन के मारने के वजह से ही आपके दियादिन की मौत हो गई।
जी।
और ये चाचा जो थाना में बयान दे दिए कि वो ऐसा ही मर गई, उसमें कहाँ तक सच्चाई है?
झूठ ह झूठ ह।
झूठ है। अच्छा रउआ का लगा था ये गलत बयान काहे दे देनी?
गलत बयान दे देनी डर के चलते डर के चलते पुलिस प्रशासन के।
केकर डर रहे? प्रशासन के डर से ही गलत बयान दे देनी।
जी पुलिस प्रशासन के चलते।
और और बाकी तहाँ हमनी से कोनो डर ना नु बा?
ना रउआ लगन से कौन चीज़ के डर बा?
और ये चाची भी उस वक्त घटना के समय थी जो सच्ची बातें बता रही है और ये भी बता रहे हैं। और बाकी मामले की क्या सच्चाई है वो तो सबको पता था, चूंकि घटना के दिन भी हम लोगों ने वीडियो बना करके और सभी लोगों को इस बात की सच्ची जानकारी दी थी। अच्छा, अब आप क्या कहना चाहते हैं?
अब हम का, क्या कहना चाहते हैं हमको सच्चे इंसाफ चाहिए। हम लोग हम लोग को दबाव डाल कर अथी किया है।
और बाकी पलानमा थाना के दरोगा जी तो आपको इंसाफ दे दिया, सारी जनता देख ली और हमारे दर्शक भी देख रहे हैं।
जी।
और बाकी अब किससे इंसाफ की उम्मीद लगा रहे हैं आप?
हम डीएसपी साहब से इंसाफ के अथी लगा रहे हैं।
आपको भरोसा पलानमा थाना क्षेत्र थाना के दरोगा जी पे नहीं है क्या?
जी ना हमको विश्वास है डीएसपी साहब पर।
अच्छा,
अब डीएसपी साहब जो करेंगे वो हमारे लिए करेंगे कि क्या करेंगे अभी तो हम नहीं बता सकते हैं। कलम है उसके हाथ में ना लिखेंगे वही ना।
लेकिन आप उनसे गुहार लगा रहे हैं कि इंसाफ होना चाहिए था।
हाँ जी सर हम सब उनसे गुहार लगा रहे हैं कि डीएसपी साहब हमारा इंसाफ आपको करना ही है।
और बाकी इस घटना का पूरा मोड़ जो है बदल चुका है, मुझे यह पता है, चूंकि उसको उस दिन जो चाची ये बता रही थी, इनका कहना था कि प्रशासन ने उनको पीटा जिस वजह से उनके नाक और कान से खून आ गया और वो मर गई। और बाकी इनको डरा धमका करके या कैसे भी थाना में गलत बयान दिवाया गया। उसके बाद अब घटना की क्या सच्चाई है सारी जनता भी समझ रही होगी। और बाकी इनका ये कहना है कि पुलिस वालों का ये कहना था कि मैं balthar की स्थिति बना दूंगा।
जी पुलिस वालों को भी कहना था।
और बाकी balthar की क्या स्थिति और वहाँ के लोगों की अब तक क्या दुर्दशा एक घटना के वजह से हो गई वो सभी लोगों को पता है, ज़्यादा कुछ कहने की जरूरत भी नहीं है। और जाते जाते एक बात मैं बता दूं कि नीतीश कुमार जी का शराबबंदी जितने शराब की तस्करी आम जनता और पब्लिक नहीं करती है, उससे ज़्यादा बड़ा तस्कर हमें लगता है कि बिहार पुलिस के कुछ जवान हो गए हैं। हर थाना में शराब की बोतलें और शराब के कंटेन होते हैं और किसी व्यक्ति को पकड़ के ले जाए, अगर कोई प्रूफ नहीं मिले तो उसके मुंह में शायद जबरन दो चार ढक्कन शराब डाल करके भी और चेक जांच करके जेल भेज दिया जाता है और तस्कर को पैसा लेके छोड़ दिया जाता है और आम गरीब की इंसान जो किसान लोग होते हैं उनको जबरन जेल भेज दिया जाता है और शराबबंदी के आड़ में बहुत बड़ा खेला हो रहा है। तो जाते जाते मैं डीएसपी साहब से कहना चाहता हूं कि महाशय, आप पे मुझे पूरा भरोसा है, इस मामले का अच्छे से जांच हो और जांच के बाद इस बात का खुलासा किया जाए कि वास्तव में इनकी पत्नी की मौत पुलिस के पीटने के वजह से हुई या किस वजह से, वो मैं नहीं बता सकता, जांच का विषय है। और बाकी प्रशासन के लोग किस प्रकार का व्यवहार आम जनता के साथ करते हैं वो चाचा था बताइए दिए कि पकड़ के ले जाते हैं हरजन एक्ट के केस में।
हरिजन के केस में।
और थाना में जाने के बाद में शराब वाली मामला आ जाती है कि अगर आप नहीं बताइएगा, गलत नहीं बोलिएगा तो आपको शराब के साथ जेल भेज दिया जाएगा। और इस बात में कहाँ तक सच्चाई है ये बात मैं नहीं बता सकता, लेकिन ये जांच का विषय, जांच हो तो शायद इस सच से और इस झूठ का पर्दाफाश किया जा सकता है। बाकी आप खरकटवा से ये पूरी रिपोर्ट देख रहे थे, सामने वही व्यक्ति है जिनकी पत्नी के मौत पुलिस की पिटाई के वजह से हो गई है। परिवार वालों का आरोप है, गाँव के तमाम यहाँ पे लोग हैं और सभी लोगों को इस घटना के बारे में पता है और यहाँ पे काफ़ी लोग, काफ़ी संख्या में लोग बैठे हुए हैं और बाकी इस खबर की सच्चाई दिखाने के लिए हम लोग यहाँ पे पहुंचे। अच्छा, अब अब तक पुलिस इसमें कुछ कार्रवाई की है कि नहीं की है?
आज तक इसमें पुलिस कुछ कार्रवाई नहीं किए, नहीं आए, नहीं कुछ किए।
और मुझे ये लगता है कि शायद हम लोगों के खबर का असर तो जरूर हुआ था, लेकिन आपके एक बयान के वजह से ही पूरा केस का रुख ही शायद उल्टा हो गया और आगे क्या कुछ कार्रवाई होगी उसके बारे में तो मैं भी नहीं बता सकता, लेकिन जब आपका भरोसा डीएसपी साहब के है तो उसके बाद हम लोग का भरोसा भी उन्हीं पे और ऐसे आला अधिकारियों पे है जो शायद आपको इंसाफ और न्याय दे सके। और बाकी जाते जाते कुछ कहना चाहते हैं?
वही देंगे। बाकी क्या कहना चाहते हैं, हमको इंसाफ चाहिए। डीएसपी साहब से यही कहना है कि हजूर हमको इंसाफ दीजिए।
और इंसाफ की गुहार में आप यहाँ पे बैठे हुए हैं।
हाँ।
और बाकी सभी लोग आइए एक बार और चा, चाची से जुड़ लेते हैं। अच्छा चाची, उस दिन का जो घटना था आपने बिल्कुल सही सही बता दिया और उस दिन भी आपने बताया था, बाकी अब क्या कहना चाहती हैं?
बाकी कहतनी कि इहे कि उ थाना प्रभारी चाहे चौकीदार जो भी कोई बाटे उ सबके ई सब दुनू गांव के चाहे पांच गांव के मुख बा तो ओकरा के रक्षा करे के चाही। मार पीट के कोई के जाए के ना चाही, तो मार पीट के गइला के बाद में निया ओकरा के निया ओकरा के साजा देवे के चाही। जे जे- जो लेडीज के मार के मुआ देहलक तो उ गांव के रक्षा करता कि गांव से लूट के खाए वाला बा, उ खाए वाला नु बा, जेने खाता ओने बहता न तो जे- जेकरा पास ना रही उ तो ओकर परिवार मर जाई, ओकर व्यक्ति मर जाई, आ जेकरा पास रही उ उ अच्छा रही। आँय?
और बाकी जो कुछ भी हुआ शराबबंदी के आड़ में बिहार में बहुत सारी ऐसी घटनाएं हो रही है जो जिसका निंदा मैं भी करता हूं। इस प्रकार की घटना शराब के आड़ में balthar थाना में एक व्यक्ति की मौत हो गई थी। दूसरी घटना और रात से हम लोगों ने दिखाया था कि शराब के कारण एक व्यक्ति को इतना जबरदस्त पिटाई किया गया कि उसकी भी मौत हो गई और शराब के कारण इनकी पत्नी को भी पुलिस ने इसने बेरहम तरीके से मारा और ऐसा जोरदार थप्पड़ मारा कि नाक और कान से खून निकल आया, मुंह से खून निकल आया और उनकी मौत भी महज 10 से 15 मिनट के अंदर हो गई। बाकी ये चाचा सच्चाई बता रहे थे और खरकटवा से यही रिपोर्ट दिखाते हुए बाकी जांच में क्या कुछ खुलासा होता है उसकी भी रिपोर्ट हम दिखाने का आपको पूरा पूरा प्रयास करेंगे। तब तक के लिए पूर्वी चंपारण जिले के पलानवा थाना के खरकटवा गांव से यही सच्ची रिपोर्ट दिखाते हुए मैं संजीत कुशवाहा, जय हिंद।